हाई मैं श्रीमान्तो मैं आज आप सबको सिखाऊंगे कैसे Microsoft Office 2007 में कॉपी काट और पेस्ट कैसे करते हैं तो पहले मैं आप सबको दिखाऊंगा कैसे कॉपी करते हैं तो पहले टेक्ष्ट को सिलेक करना पड़ता है कॉपी करने के लिए माउस के लिफ्ट बटन दवा कर उसके बाद होम टैप के अंदर चो क्लिप बुड डिवन है उसके बाद कार्सर को हम जहां पेस्ट करना चाहते हैं मैं पेस्ट करता हूं कैसे क्लिभब पिश्ट करना है आप हो मैं टैप के अंदर क्लिप बॉर्ट डिवन में है पेस्ट ऑप्षिन उस सक्रण को क्लिग करके भी पेस्ट कर सकते हैंर राइट क्लिक करके भी अप살 कर सकते और एक सुट्कत की भी है कॉन्डॉल गऄ अप व कू भी प्रेज करके happen कर पाऊगे उसके बाद फिर से और अब पर अब को कपी करके दिक्रत हो मैं तब देख सकते टेock एक सिलेक करने के बाद उसके उपर रायट क्लिक करके be copy कैसे करना परता उसके बाद रायट क्लिक करके paste कैसे करते हैं फिर मैं दिखाऊंगी कैसे काट करते हैं काट मिन्स मूव तो पहले टेक्स्ट को सिलिक करना पाड़ता है तो मैं पहले अब टेक्स्ट को सिलिक करूंगा जो मैं काट करना चाता हूँ मैंने टेक्स्ट को सिलिक किया सैंपल टेक्स्ट को सिलिक कर लिया उसके बाद मैं दिखता हूँ कैसे काट करते हैं सिलिक करने के बाद होम टैप के अंदर काट है एक्लिप पॉडिवन के अंदर उसमें से काट को मैंने चुन लिया उसके बद उस टेकस्ट हाइड हो गया काट हो गया तें मैं जहाँ पेस्ट करना चाता हूँ वहाँ पर करसर करार्श रख दिया और उसके बाद पेस्ट में कुलिक कर दिया तो वो text move हो गया यहां तो मैं फिर से और एक बढ़ दिखाना चाता हूँ कि कैसे text cut करते हैं तो first select करना पड़ता है text को उसके बाद home tap के अंदर जो cut है clipboard ribbon वहां से cut करने के बाद cut हो गया फिर से मैंने जहां paste करनी है वहां पर कार्चर राखकर paste कर दिया paste के shortcut की है control भी and cut cut अब shortcut की से भी कर सकते हैं cut के shortcut की है control x अब control x दावा करके भी cut कर सकते हैं तो मैंने कार्ट copy अब को दिखा दिया अब दिखाऊंगा कि पेस्ट special कैसे करते हैं तो पहले पेस्ट विसल करने के लिए text को copy करना पड़ता हैं तो मैंने test text को select करके copy कर लिया उसके बाद cursor रख लिया उसके बाद paste paste विसल दन पेस्ट लिंक पर select करके unformatted text को select किया उसके बाद ok कर दिया अब test लिखा तो आ गया लेकिन उसके जो red colors है और font size है वो नहीं आया default भी आया है उसके पाद मैं formatted text करके ok करता हूं तो आप देखिए जो भी text size है और color है वो ही आ गया तो यह formatted text और अब मैं आप सब को जो shortcut की यहां पर मैंने यूज किया वो लिख देता हूं अब इसको note रख लिए copy के shortcut की है control plus c cut cut के shortcut की है ctrl plus x paste paste के shortcut की है ctrl plus v और एक जो पेस्ट स्पेसल अब पेस्ट स्पेसल भी shortcut की से कर सकते हैं पेस्ट स्पेसल के shortcut की है alt plus ctrl plus v d thank you for watching please like and share this video and please subscribe to my channel thank you